बच्चो पिछली कक्षा में हमने बात की कि हिमालय का उत्तरी जो परवती प्रदेश है वो किस प्रकार से बना कैसे इसका निर्माण हुआ और उत्पत्ती के कारण के साथ साथ इसका जो विभाजन है भौतिक विभाजन और प्रादेशिक विभाजन और साथ ही हमने ये भी कि यहां रहने वाले लोगों की अर्थ विवस्था कैसी है, रहन सहन कैसा है, वो कैसे अपना जीवन यापन करते हैं, इन सभी बातों पर चड़्चा की, आज हम बात करेंगे भारत के दूसरे महत्तो पूर्न प्राकृतिक विभाग पर जिसे हम उत्तर का विशाल मैदान कहते हैं, बच्चों, भारत का ये उत्तर का विशाल मैदान हिमाले के ठीक नीचे दक्षिन में पड़ता है, और इसका निर्माण भी जो है, वो हिमाले के निर्माण के बाद हुआ है, और इसलिए इस विशाल मैदान को हम हिमाले का उपहार भी कहते हैं, और उपहार इसलिए भ जो नदिया हैं और इसके साथ ही उत्तरी जो प्रायदीपी पठार है उससे निकलने वाली नदियों के द्वारा जो अवसाद लाए गए हैं उनके जमाओं के द्वारा इस मैदान का निर्माण हुआ हैं इसलिए भी हम इसे हिमालय का प्राकृतिक उपहार कहते हैं बच्चो ये विशाल मैदान जो है वो बहुत महत्तपूर्ण बहुतिक भी भाग है क्योंकि चुकि ये नदियों के द्वारा लाए गए अवसादों के द्वारा जमाओं या निक्षेप के द्वारा इस मैदान का निर्माण हुआ हैं तो ये बहुत जादा उपजाओ है कृशी के द सबसे अधिक मिलती हैं क्योंकि हमारा भारत भी जो है वो कृषी प्रधान देश है और ये पूरा छेत्र जो है वो कृषी के दृष्टि कोड से उपजावू मैदान के कारण बहुत अधिक महत्वपून हो जाता है इसलिए लोगों की सघन बसाहट जो है वो इस छेत्र में द इंडियन प्लेट युरोपियन प्लेट की तरफ खिसकी और उस सागर में जो है वो सागर के आउसादों में वलन पड़े और हिमालय परवत का निर्माड हुआ तो इसके बनने के बाद जो टेथिस सागर का कुछ छूटा हुआ भाग था ये कहा जाता है कि ये जो मैदानी है वो पहले हिमालय परवत और प्रायदीपी पठार इन दोनों के बीच में एक जियो सिंक्लाइन या भू सन्नती जो थी उसकी आवस्थिती थी या इसे ये भी माना जाता है कि ये टेथिस सागर का शेश भाग था और इसी भू सन्नती में या जियो सिंक्लाइन में दोनों तरफ से हिमाले परवत से और प्रायदीपी पठार के उत्तरी छेत्र से जो नदिया प्रवाहित हो रही थी उनके द्वारा इस भुसन्नती में और निक्षेपों का जमाओ किया गया और कालांतर में बहुत लाखों वर्षों के बाद फिर ये जो मैदान है वो उसका वर्तमान सरूप हमारे सामने नजर आता है बच्चों इस मैदान का विस्तार जो है वो पाकिस्तान भारत और बांगलादेश तीनों ही देशों में हमें देखने को मिलता है और यदि हम इसका विस्तार देखें तो ये पश्यम में सिंधु नदी घाटी से लेकर मध्य में गंगा नद की घाटी तक इसका जो विस्तार है वो देखने को मिलता है हमें मालूम है कि सिंधु नदी के तट पर ही जो सभ्यताएं हैं उनका जन्म हुआ जिसमें सिंधु घाटी की सभ्यता से हम बहुत अच्छी तरह से परिचित हैं तो हम ये कह सकते हैं कि ये मैदान हमारे लिए और महत्यपूर्ण इसलिए हो जाता है कि ये सभ्यता और संस्कृती का भी केंद्र रहा है बच्चो आएए अब हम आगे चर्चा करते हैं इस मैदान की उत्पत्ती के बारे में हमने देखा और अब हम बात करते हैं कि जो सिंधु गंगा और ब्रह्म पुत्र नदी ये तीनों क कि जो आवसाद या इनका प्रवाा छेत्र जो है वो इस छेत्र में हमें देखने को मिलता है इसलिए हम इसे शिन्दु गंगा और ब्रह्म म्ाव कुत्र का मैदान भी कहते हैं ये मैदान जो है वो संतल या समान दखते हुए भी इसमें हमें बहुत अधिक विभिन्यताय भी देखने को मिलती है मतलब इस पूरे मैदानी छेतर में सब जगह समान रूप से वर्षा नहीं होती है इसके पुर्वी छेतर में अधिक वर्षा होती है और जैसे जैसे हम पश्रिम की तरफ बढ़ते जाते हैं तो वर्षा की म रियाना है पश्रमी उत्तर प्रदेश तो यहां पर गेहूं जो है वो प्रमुक फसल होती है हिमाले परवत का निर्मान तेथिस सागर की तली में भूगर भी खलचल की कारण हुआ है हिमाले परवत तथा विशाल पठार के बीच एक सक्री खाई जिसे जियो सिंक्लाइन कह जाता है विद्धिमान थी जो टेथिस सागर का ही एक शेश भाग था समय के साथ साथ हिमाले से जो निकलने वाली नदिया थी जैसे सिंधु गंगा ब्रमपुत्र आदी तथा प्रायदीपी पठार के जो उत्तरी भाग है वहां से बहने वाली नदिया यहां पर आवसाद जमा करती हैं आवसादों के जमाओं से यह जो शकरी खाईी वह भर गई और इससे उपजाओ मैदान का निर्माण हुआ इस मैदान में हजारों फिट की गहराई तक आवसादों का ही जमाव मिलता है मैदानी छेत्र में कुछ इस्थलाकृतियों के स्थानी नाम बेट बेट एक ऐसा छेत्र होता है जो बाढ़ गरस्त होता है और इसी में हम देखते हैं पंजाब, पंजाब या दो आपको हम पहले जान लें, दो आप, आपका अर्थ होता है पानी, मतलब दो नदियों के बीच की भूमी जहां पर दो नदियों का जो पानी है उसका प्रवा अच्छेत्र है, तो इस प्रकार से पंजाब जो है वो नदियों का आप छेत्र है, इसलिए इस पांच नदियों के आप छेत्र के आधार पर ही पंजाब नाम पड़ा है, अब आए हम मैदान को भौतिक विभागों में विभाजित करते हैं, जैसा भी मैंने चर्चा की थी कि इस मैदान का निर्मार जो है वो सिंधु, गंगा और ब्रह्म पुत्र नदि के और उसकी साहयक नदियों के द्वारा किया गया है, तो इसी आधार पर इस मैदान का हम भौतिक विभाजन करते हैं, जिसमें हैं पहला सिंधु, सतलच का मैदान, दूसरा गंगा का मैदान और तीसरा है ब्रह्म पुत्र का मैदान, तो सबसे पहले हम बात करते हैं सिंधु सतलच के मैदान पर तो पहले हम चर्चा करते हैं सिंधु सतलच का मैदान बच्चो मैदान के इस हिस्से को भारत में पंजाब हरियाना का मैदान के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इसका विस्तार प्रमुखरुप से पंजाब और हरियाना राज्यो और इहां पर सिचायी के भी जो हैं वो बहुत से साधन विक्सित किये गये हैं, ये पूरा मैदान का ये जो छेत्र है वो सिंधु और उसकी जो सहायक ने दिया हैं, उनके द्वारा इसके निर्मान किया गया है, इसी क्या जैसे भी मैंने बताया कि पंजाब laser वर हրयाना में इ तो हम देखेंगे इसमें कुछ विशेश इस्थलाकृतियां भी देखने को मिलती हैं, जिसमें पहला है जैसे बेत, बेत ऐसे छेतर के लिए इस टम्स को यूज किया जाता है, जो बाढ़ गरस्थ होते हैं, बाढ़ गरस्थ छेतर को बेत कहा जाता है, इसी प्रकार से दो जो पंजाब हम कह रहे हैं, पंजाब का नाम ही इसलिए पड़ा है, क्योंकि ये पांच नदियों का आप छेतर हैं, तो दो आप किसे कहते हैं, दो आप, दो नदियों के मध्य की जो भूमी होती है, मध्य का जो छेतर होता है, उसे हम दो आप कहते हैं, तो कि किसी प्रकार पंजाब जो है वो पांच नदियों का आप छेत्र है जिसमें सिंधु की जो सहायक नदिया हैं सतलज, रावी, ब्यास, चिनाप और जेलम इन पांच नदियों के आप छेत्र से पंजाब का नाम जो है पंजाब का जो है नामकरण हुआ हैं तो यहाँ पर यह विशेश इस्थ अब हम यह देखते हैं कि इस पूरे छेत्र में जैसे पंजाब, हरियाना और जो पश्मी उत्तर प्रदेश का छेत्र है यहां पर नलकूपो और नहरों के द्वारा सिचाई की अच्छी व्यवस्था की गई है जिसके कारण यहां पर फसलों का उत्पादन भी जो है वो बहु आपना कर इस पूरे छेत्र में उत्पादन को बढ़ःवा दिया गया है अब आप कहेंगे कि हरितकरांति क्या है और मुझे लगता है कि आप इस शब्द के साहथ साथ इस प्लान से इस योझना से आप बहुत अच्छे से परिचीत होंगे हरितकरांति में फसलों के अधिक पादन को प्राप्त करने के लिए जो अच्छी किस्म की बीजे हैं इसके साथ ही साथ उर्वरक या किट नाशकों का जो प्रयोग है और साथ ही जिन छेत्रों में सिचाई की सुविधा उपलब्ध नहीं है वहाँ पर सिचाई के द्वारा और जहां पर सिचाई है वहाँ पर और अधिक सिचाई की व्यवस्था करके वर्ष में दो से तीन फसली छेत्र वहाँ पर बनाया गया है तो हाइब्रीड इसलिए हम कहते हैं कि उच्छे किस्म या उच्छे तक्नीक का प्रयोग करके हरितकरांती के माध्यम से फसलों का जो उद्पादन है वो अधिक से अधि और हरितकरांती का सरवाधिक प्रभाव गेहुं की फसल में देखने को मिला है इसके साथ ही साथ जो जो जुआर है बाजरा है मक्का है और साथ ही अब उन छेत्रों में धान की भी अच्छी फसले ली जाती है और यह पूरे ऐसे छेत्र हैं जहां पर वर्ष में 2-3 फसले ल और यहां पर नदियों के माध्यम से चुकी एक समतल मैदानी छेत्र है इसलिए नदियों के माध्यम से नहरे जो है वो निकाली गई है और नहरों को बहुत आसानी से खेतों तक पहुंचाया जा रहा है नहरों के माध्यम से पानी को इसलिए सिचाई की बहुत अच्छी बनाया गया है और इस बांध के बनने के बाद से हम देखेंगे कि पंजाब में नहरों का और अरधीक विकास वो और साथ ही साथ पन बिजली कभी जो उतपादन है वो होने लगा जिसके फलसुरूफ इस पूरे छेत्र में घरों के साथ जो मिलने वाली बिजली है वो घरों के साथ उद्योगों में भी इसको उपलब्ध कराया गया जिसके कारण इस छेत्र में और द्योगी करण का अच्छा खासा विस्तार हुआ है या विकास हुआ है नदियोदारा बहा कर लाए गये और सादों के निक्षेप के आधार पर इस मैदान में विभिन प्रकार की स्थल आक्रीतियां बनती हैं मिट्टी के निक्षेप के आधार पर इस मैदान को निमनलिखित भागों में बाटा गया है इसे भाबर तराई बांगर खादर भाबर शिवालिक की तलहटी में नदियां परवत से नीचे उतरते समय छोटे-छोटे चट्टानी टुकड़ों का जमा जाता है इस छेत्र में पानी पत्थरों के जमाओं के नीचे से बहता है तराई भाबर प्रदेश में बिलूप्त हुई नदियां मैदानी भागों में फिर से दिखाई देने लगती हैं और उसका जल अधिक विस्त्रित छेत्र में फैल जाता है जिससे यह एक दलदली छेत जाता है जिसे टराई कहा जाता है बांगर उतरी मेदान का एक बड़ा भाग जो पुराने जलोर मिट्टी का बना है मतलब ऐसा छेत्र जहांपर बाढ कessä पाणी नहीं पहुच पाता इस छेत्र को बांगर के नाम से जाना जाता यह मैदानी छेत्र अपेक्षाक्रित कमुग जाओ होती है जहां पर मोटे अनाज की खेती की जाती है खादर वर्षा के समय में जब नदियों के बाड़ का जो पानी होता है मैदान के जिस छेत्र में हर वर्ष जमक किया जाता है या हर वर्ष वहां तक बाड़ का पानी पहुँच पाता है जिससे उस छेत्र में नवीन काप मिट्टी का निक्षेप होता है और इन निक्षेपों को ही खादर कहा जाता है अता हम कह सकते हैं कि ऐसे छेत्र जहां पर नदियों के बाढ़ का पानी प्रतिवर्ष पहुँच पाता है और उसके माध्यम से वहाँ पर एक नवीन काप मिट्टी का जमाओ जो है वो प्रतिवर्ष होता है तो नवीनतम जलोड मिट्टी का जो छेत्र होता है वो खादर का ज बिहार और पर्शिम बंगाल में हैं जिसमें गन्ना, गेहूं, धान, जूट, दलहन और तिलहन की खेती अधिक की जाती है गोखुर जिल गोखुर जिल का निर्मान नदी मोड से होता है जब कभी नदी में बाढ़ाती है तो नदी अपने घुमावदार मार्ग को छोड़कर एक सीधे मार्ग से प्रवाहित होने लगती है इस प्रकार से छूटे हुए घुमावदार भाग में जलका भराव हो जाता है जिसे छाडन जील या गोखुर जील के नाम से जाना जाता है इसकी आकरिती गाए के खुर के समान होने के कारण इसे गोखुर जील कहते हैं अब दूसरा इसका भाग है गंगा का मैदान इस मैदान का जो निर्माण है वो गंगा और उसकी सहायक नदियों के द्वारा किया गया है नाम से इस पस्ठ हो रहा है उसकी सहायक नदियां जैसे यमुना है घागरा है गंडग कोसी इन सभी नदियों के द्वारा इस मैदानी भुभाग का निर्माण किया गया है गंगा और इसकी सहायक नदियों ने मैदान के इस छेतर में बारिक काप मिट्टियों का जमाव किया है जिसे इस मैदानी भाग का निर्मान हुआ है इसका जो विस्तार है वो आपके दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार और पर्शिम बंगाल के एक बहुत बड़े भुभाग पर इस छेतर का विस्तार देखने को मिलता है यहां पर जो भुमी गजल है वो बहुत कम गहराई पर मिलती है और यहां मैदानी, इस मैदानी छेतर में हम देखेंगे कि मानसुनी हवाओं के द्वारा भरपूर वर्शा होती है और इसके कारण कभी-कभी नदियों में छेतर में बाड़ भी आ जाती है और चुकि सिचाई सुईधाओं का बहुत अच्छा यहां पर विस्तार है इसलिए हम यहां देखेंगे कि यमुना का जो पश्यमी मैदान है उसमें ये सरवाधिक देखने को मिलता है जिसके कारण इहां पर वर्श में अधिक से अधिक दो से तीन फसले भी ली जाती है यहां मिसे कहें कि गहन क्रिशी का इस छेतर में हमको विस्तार देखने को मिलता है सांथ ही ये एक सघन आबादी वाला छेतर है इस मैदानी भुभा के यदि हम प्रमुख नगरों की बात करें तो आपका दिल्ली है, मतुरा है, आगरा, मेरट, लखनओ, इलाहबाद, वारणसी, पटना, कोलकाता ये सभी जो हैं वो गंगा के मैदान के प्रमुख नगर हमें यहां पर देखने को मिलते हैं बच्चो, नदियों के द्वारा जो निक्षेप या औसात का यहां पर जमाओ किया गया है उसके अधार पर यहां पर कुछ विशेश प्रकार की इस्थलाक्रीतिया निर्मित होती है जैसे पहला हम देखते हैं भाबर भाबर वो छेत्र होता है जहां पर जो शिवाली की तलहटी वाला छेत्र होता है गिरिपाद जिसे हम कहते हैं वहां पर जब हिमालय से आने वाली नदियां चुकि धाल जो है वो बहुत धीमा पड़ जाता है जिसके कारण नदियों के जल में इतनी छमता नहीं रह जाती कि वो बड़े-बड़े चट्टानी टुकडों को या बजरी को अपने साथ बाहा कर दूर तक ले जा पाएं। इसलिए एकदम से ढाल धीमा होने के कारण वो बड़े-बड़े जो बजरी या रेत के चट्टानी टुकडे होते हैं उसे वो शिवाली की तलहटी में यहीं पर छोड़ देते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। तो ऐसे चेत्र जो है वो भाबर कहलाते हैं। इन चेत्रों में बड़े चट्टानी टुकडे या बजरी के टुकडे तो मिलते ही हैं और यहां पर जो नदिया उतरती हैं हिमालय से वो भूमी गत हो जाती हैं। दृष्टी गत नहीं होती हैं। इसके बाद जैसे ही आगे बढ़ते हैं तो तराई वाला चेत्र है। जो नदिया भाबर चेत्र में भूमी गत हो जाती हैं। वहले पर फिर से प्रकट हो जाती हैं। और चुकि यहां पर नदिया थोड़ा मंद ढालत तो होता ही ह। है। कि जो भाबर छेत्र में हमको बड़े चट्टानी टुकड़ों के निकशेप या अवसाद मिलते थे, अब वो इस छेत्र में आने पर जो बारीक चट्टानी टुकड़े या छोटे चट्टानी टुकड़े जो हैं, छोटे बजरी या रेत का जमाव हमें, बारीक रेत का के रूप में निर्मित हो गया है इसे हम तराई छेत्र कहते हैं और यहां पर विवित प्रकार की वनस्पतियों की जाती भी देखने को मिलती है और अब वर्तमान में हालंकी पहले इसमें कृषी करना संभव नहीं था या बहुत अधिक ये कृषी के योग्य नहीं था लेकिन अब इस छेत्र को भी कृषी के दिर्ष्टी कोण से इसका विकास जो है वो किया जा रहा है ताकि यहां पर भी कृषी कारिय अच्छी तरह से हो पाए फिर आगे जैसे बढ़ते हैं तो तीसरी स्थला कृती आती है बांगर बांगर वो छेत्र होता है हम ये कह सकते हैं ये अपेक्षाकृत उचा छेत्र है, जहाँ पर जब नदियों में बाढ़ा आता है, तो नदियों के बाढ़ का पानी यहाँ पर नहीं पहुँच पाता, तो हम इसे कहते हैं कि यह पुरानी जलोड मिट्टी का छेत्र होता है, अब चुकि यह पुरातन जलोड मिट्टी का छेत् बहुत जादा इस मिट्टी में उपजाओ पर नहीं होता है, उपजाओ नहीं होती है यहां की मिट्टियां, इसलिए कृषि के दृष्टि कोड से बहुत अधिक महत्तवपूर्ण नहीं होता, फिर हम आगे आते हैं, तो हमको छेतर मिलता है खादर, खादर अपेक्षा कृत, बांगर की अपेक्षा एक निचला भूभाग होता है, जहां पर नदियों के बाढ़ का पानी हर वर्ष पहुँच पाता है, अब हर वर्ष नदी के बाढ़ का पानी यहां पर पहुँच रहा है, तो प्रती वर्ष हम देखेंगे, कि बाढ़ के द्वारा नवीन जलोड इसका बहुत महत्व है, क्रिशी के द्रिष्टिकोंड से, तो इस छेत्र को हम खादर कहते हैं, तो अभी हमने क्या देखा, भाबर, तराई, बांगर और खादर, यह चार भूभाग हैं, अवसादों के निक्षेप या जमाओ के द्रिष्टिकोंड से मैदान के, तो कि यहा यह सभी फसले जो है, वो प्रमुक रूप से इस छेत्र में ली जाती हैं, और इसका विस्तार जो है, वो बिहार, पश्शिम, मंगाल और उत्तर प्रदेश में हमें देखने को मिलता है, अब हम मैदान के तीसरे भाग, प्राकृतिक भाग, जिसे ब्रह्म पुत्र का मैदान कहते हैं, इस पर चर्चा करेंगे, यह मैदान जो है, वो देश के पूर्वी भाग में हमें देखने को मिलता है, और असम राज्य में इस जो ब्रह्म पुत्र नदी है, इसके दोनों और एक सक्री पट्टी के रूप में इस मैदानी भाग का विस्तार है, और कहां तक विस् पाली हुई है, इस मैदान का जो निर्माण है, वो ब्रह्म पुत्र और उसकी सहायक नदियों के द्वारा लाए गए, जो बारिक निक्षेफ हैं या बारिक काप मिट्टी के द्वारा उसके आउसादों के जमाओं के कारण इस मैदान का निर्माण हुआ है, यह मैदान बह इसलिए इस मैदान में हम देखेंगे जूट और चामल जो है वो प्रमुखुरूप से ये फसले जो है वो ली जाती हैं। मैदान का ये हिस्सा उत्तर पुर्व और दक्षिन तीन ओर से परवतों से घिरा हुआ है। ब्रह्मपुत्र और उसकी साहयक नदियों में बहुत अधिक जब बाढ़ा जाती है तो बाढ़ाने के कारण नदियों के मार्ग में औसादों के जमाव हो जाने से ये नदियां जो हैं वो कई शाखाओं में बट जाती हैं। और अनेक शाखाओं में बटने के कारण नदि मार्ग में और रोध के कारण हम देखेंगे यहाँ पर अनेक द्वीपों का जो है वो निर्माण हुआ है विकास हुआ है जिसमें प्रमुख जो है वो ब्रह्मपुत्र नदि में स्थित असम का माजुली दीप माजुली दीप आपको पता होना चाहिए, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप भी है, डेल्टा, सागर में मिलने के पूर्व नदी विद्धावस्था में होती है, यहां नदी का ढ़ाल बहुत मंद हो जाता है और जल का वेग भी कम हो जाता है, जिसके कारण नदियां अपने साथ ला आए गये अवसाध होते हैं, वो अपने पाट पर ही जमा करने लगती है, जिसके कारण उनका मार्ग जो है, अवरुद्ध होने लगता है, और यह अवरुद्ध मार्ग कई शाखाओं में बटकर समुद्र तक पहुंसता है, इस प्रकार से नदी के द्वारा निर्मित त्रि द्वारा इसी छेत्र में जो है, वो डेल्टा का निर्माण किया गया है, अब डेल्टा, डेल्टा क्या है? जब नदियां अपने अंतिम मुहाने पर हम बात करेंगे, कि समुद्र से मिलने वाली होती है, तब उसका ढाल जो है, बहुत मंद होने के कारण यह बहुत बड़े चेत्र में फैल जाती है, और उसके सामने चुकि नदी की धारा में इतनी छमता नहीं रह जाती, कि वो अपने साथ अवसादों को परिवान करके ले जा पाए, और जो आवसाद हैं, वो उसके मुहाने की तरफ ہी जम्हा होते जाते हैं, जिसके कारण यह नदी की धारा है, वो कई वित्रिकाओं में बढ़ जाती है, कई शाखाओं में बढ़ जाती है, उसका जो स्वरूप है वो अंग्रेजी के डेल्टा के समान होता है, त्रिभुच के समान ये आकरिती हो जाती है, जिसे हम डेल्टा कहते हैं, और इसी छेत्र में या मैं कहूं कि मैदान के इसी भ या इस डेल्टाई चेतर में सुन्दरी नमक व्रिक्ष की जो है वो प्रधानता है जिसके कारण इस डेल्टा का नाम करण इसी व्रिक्षों के नाम पर पड़ा है सुन्दर्वन का डेल्टा बच्चो हमने मैदान की बनावट और वहाँ पर मिलने वाली जो विवित्ता है उस पर चर्चा की अब आए हम देखते हैं इस मैदानी चेतर में रहने वाले जो लोग हैं वो किस प्रकार अपना जीवन यापन जो है वो करते हैं तो इसी संदर्म में हम एक छोटी सी कहानी लेते हैं एक छोटे गाउं की कहानी के बारे में हम देखते हैं कि वहाँ लोगों का रहन सहन कैसा होता है उनकी अर्थ वैवस्था किस प्रकार की है तीसी संदर्म में हम बात करते हैं पश्यमी उत्तर प्रदेश का एक जीला है ब यह चुकि मैदानी छेतर में पढ़ रहा है और यहां की अधिक जनसंख्या जो है लगभग 75% जनसंख्या यहां पर क्रिशी कारे में लगी हुई है। यहां पर सिचाई सुविधाओं का बहुत अधिक विस्तार है और साथ ही साथ हम देखेंगे कि यहां जो भूमी गजल है वो लगभग 28-30विट की गहराई पर ही मिल जाती है। और साथ ही साथ ये देखा जाता है कि सिचाई सुईधाओं के विस्तार के कारण सघन बसाहाट तो यहाँ पर मिलती ही है और साथ ही साथ लोग चुकि क्रिशी पर बहुत अधीक जन संख्या क्रिशी पर नीरभर है और वो वर्ष में दो से तीन फसले तक लेते हैं यहाँ पर गहन क्रिशी जो है वो की जाती है हम देखेंगे कि जब खरीव का मौसम होता है तो यहाँ पर उडद, चावल, बाजरा इस टाइप की फसले ली जाती है और जब रभी का मौसम आता है तो रभी के मौसम में भी अजवार है दलहन फसले हैं गेहू है इस परकार की जो फसले हैं वो यहाँ पर उत्पादि की जाती है इन फसलों में जवार और बाजरा जो है वो जानवरों को खिलाने के लिए इस्तिमाल होता है और गेहू जो है गेहू का जो उत्पादन किया जाता है वो इस बुलंद शहर जो जीला है वहाँ की मंडी बेस दिया जाता है इसके अलावा हम देखेंगे यहां की जो प्रमुख फसल है वो गन्ना है हर गाओं के वो किसान जिनके पास 4-5 एकर तक भूमी है इस गाओं के प्रत्य किसान जिनके भी पास 4-5 एकर तक भूमी होती है वो अपने खेत के कुछ हिस्से में गन्ने की खेती करते हैं और ये गन्ना पास्क में ही जो इनका शुगर फैक्टरी होता है चीनी कार खाना होता है वहाँ पर बेस दिया जाता है और वहाँ पर इसका उपियोग चीनी या गुड़ बनाने के लिए किये जाता है कृशी के साथ साथ यहाँ के लोग पशु भी पालते हैं पशु पालन का भी कारी करते हैं बड़े किसान जो होते हैं इन पशुओं से जो दूध मिलता हे उससे घी या दूध से सममणधित जो पदार्त है वो सिर्फ अपने घर के उपियोग के लिए ही रखते है और जो और चुके उनके पास बहुत बड़ी भूमी नहीं होती है, भूमी का एक छोटा सा ही हिस्सा होता है, जहां पर खेती करना संभव नहीं है, तो वो पशु पालन से जो भी पदार्थ प्राप्त होते हैं, उन्हें बेच कर अपनी आजीवी का कर निर्वा करते हैं, इसके तरिक जो परिवार है वो दूसरे की खेती में ही जो छोटे किसान होते हैं, वो दूसरे के खेतों में मजदूरी का कारी करते हैं, और सांथ में पशु का जो गोबर होता है, वो बड़े किसानों को चारे या रुपेयों के रूप में वो बेच देते हैं, जिससे जो गोबर उनको उस गोबर का उपयोग खाद के लिए किया जाता है अब हम देखेंगे सगन बसाहट उत्तर के इस पूरे मैदानी छेतर में सगन बसाहट देखने को मिलती है और इसी इसको समझने के लिए हम फिर से मीरपूर गाउं पर ही एक नजर डालें तो हम देखेंगे कि इसका जो बद वर्ष बदलते परिवर्तन को इसमें दिखाया गया है कि 1861 से 2011 में क्या परिवर्तन हूं हम तालिका में यहां देख पारहे हैं वर्ष 1861 में यहां 459 जंसंख्या निमास कर थी जिसमें खेति हर बहुमी introduced at अब 1921 में हम यह आकड़े देख रहे हैं तो जनसंख्या बढ़कर 459 लोग से होकर 731 लोग अब यहां निवास करते थे खेती हर भूमी भी 228 से 264 हो गई कुल भूमी जो है वो 276 ही है और सिंचित भूमी भी बढ़कर 69 से 131 हेक्टेर हो गई 1961 में हम देख रहे हैं जनसंख्या 1227 हो गई खेती हर भूमी जो है उसमें थोड़ी कमी देखने को मिल रही है 260 हेक्टेर हो गई कुल भूमी का जो है वो उतनी ही है 276 ही है और सिंचित भूमी की मात्रा फिर से बढ़ गई जो 131 से 192 हो गई है 1981 में हम देखते हैं जनसंख्या में लगातार व्रिद्धी देखने को मिल रही है यह 1227 से 1848 हो गई है और खेती हर भूमी जो है वो घटकर 250 रह गई कुल भूमी 276 ही है और सिंचित भूमी में व्रिद्धी हुई है जो की 192 से 250 हो गई अब वर्ष 2011 की जनगर्णा में हम देखें तो यहां पर जनसंख्या में फिर से व्रिद्धी दर्ज की जा रही है जो जो 1848 से 289 हो गई है खेती हर भूमी 245 रह गई घटकर जो 250 थी 1981 में कुल भूमी 276 ही है और सिंचित भूमी में हमें कमी देखने को मिल रही है जो अभी तक लगातार व्रिद्धी हो रही थी वो 211 में 250 से घटकर 245 हेक्टेर हो गई है मीरपूर में भूमी का वित्रण देखें यहां पर किसान के प्रकार भूखंड का आकार वहां परिवार की संख्या और परिवारों का प्रतिशत जो है वो हमको नजर आ रहा है हम तालिका से समझ पा रहे हैं कि प्रतिशत यहां मध्यम और जो बड़े किसान हैं उनके पास दो αर्चे अधिक भूमी हैं और ऐसे परिवार पचास है और उन परिवारों का प्रतिशत जो है वो कुल में कुल का ग्यारआद शमलो एक एक प्रतिशत है जो लगू कृषक हैं उनके पास दो हेक्टेर से कम जमीन है ऐसे परिवार यहां 220 है और ऐसे परिवारों का प्रतिशत जो है वो 48.8 प्रतिशत है जो भूमी हीन मजदूर है जिनके पास एक भी भूमी नहीं है उनके पास भूमी का प्रतिशत या भूमी का आकार जो है वो नील है 0% है परिवार की जो संख्या है भूमी ही इन मजदूरों के 131 हैं और इनका जो प्रतिशत है वो 29.1 एक प्रतिशत है